हेलो गाइज वेलकम बेग तो मा यूटुब चैनल इस बलकेश राइडर जैसेवन तो कैसे है आप सब लोग मिलते है इस नहीं वीडियो में तो गाइज आप एफ वीडियो फुल जरूर देखना और कैसे लगी प्लीज कमेंट करके बताना और प्लीज दू लाइक शेर सब्स और इस वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा गोवा के बीचिस मतलब यहां पर आपको मैं एक चोटा सब बीच दिखाऊंगा जो बहुती सुन्दर है और जगा क्राउड भी नहीं रहता है स्पेशली फॉर फैमिली और सेफ भी है क्योंकि यहां पर जदा लोग भी नहीं आते हैं लाइफ गार्स रहते हैं तो गाइज आप वीडियो एक देखते रहना और मैं आपको बाद में थोड़ा थोड़ा इंफरमिशन दूंगा लास्ट में पहुचने के बाद तो यह वीडियो लास्ट वीडियो की कांटिनिएशन है आप देख सकते हो तो अभी इस वी साउंड एड़ किया है कुछ लोगों को पता ही होगा तो गाइज अभी अपन लोग पहुच गए हैं यहां पर अभी यहां से लेक्ट लेना है हमको और आप सामने ही अभी देख सकते हो कुछ लोग भी हैं और यहां पर अपन पहुच गए तो गाइज यह रास्ता है वो कारवार से करनाताका से अते हैं यहां पर गौर में आते समय सिद्दा आते हैं है आते हुए आपको बीच में लैक्त लेने का ए जो मेंने लास्ट वीडियो में अब भी आपको पता होगा कहां पन लिया है जो मैंने कमेटे और बाइक फॉर आईवे राइट्स करके डाली है वीडियो उस वीडियो में आपको पता चलेगा तो गाइज अभी अपन पहुच गए है तो जाते हैं देखते हैं क्या क्या है इधर तो आप देख सकते हो इधर लोग भी आये हुए है यहाँ पर गाड़ी पार्किंग में लगाई है हमने यहाँ पर थार के लिए अच्छा है आगे तक ले जा सकते हैं लेकिन छोटे कार भी आप ले जाते हो तो फोच चाहेगी इधर तो यहाँ पर एक गोवा का सुन्दर नजारा आप देखने वाले हो लेट्स इंजोई गाईज वैस प्लीज एक ही तो सब्सक्राइब करना है बस पैसा तो नहीं देने को पड़ता है प्लीज सिर्फ सब्सक्राइब करो और शेयर करो गाईज अपने दोस्तों को तो इस बीच का नाम है गाईज तौपन बीच नियर टू दगालजिपक बीच यह नजदिक है गालजिपक बीच से वहां पर थोड़ा क्राउड रहता है यहां पर क्राउड नहीं रहता है तो अभी अपन यहां से सिदा बीच पे चलते हैं तो गाईज आप इदार यह देख सकते हो यहां पर यह सब और यह नजारा यहां पर कोई लोग भी नहीं रहता है यह पूरा खाली बीच यह स्पेशली आप यहां पर खाना खाने के लिए बार बनाने के लिए आ सकते हो पार्टी करने के लिए मतलब यहां पर यह सुन्धर नजारा और यहां पर हवा अच्छीत्र से बैती है पूरा क्लियर है यहां पर कोई नहीं रहता है तो बहुत ही अच्छा बीच है अगर आपको कपल के साथ से टाइम स्पेंड करना हो तो भी यहां बहुत ही अच्छा बीच है तो गाइस अगर आप गवा में आते हो तो प्लीज यह जगह प्लीज जरूर विजिट कर टेक केर राइट से थैंक ये सो मुच फ़चिन गाइट